सभी दोस्तों को सलीम BAGDWA का राम राम। मित्रों, हमारी सीरीज चल रही थी साइंस को लेकर, उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। आज पढ़ते हैं हम बोहर का हाइड्रोजन परमाणु प्रतिरूप। रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा था, आज पढ़ेंगे बोहर का हाइड्रोजन परमाणु मॉडल। नील्स बोहर इसका पूरा नाम था। इन्होंने ये मॉडल दिया था जो बोहर परमाणु मॉडल है 1913 ईस्वी में। ये थोड़ी मिस प्रिंटिंग है, ध्यान रखना, उन्नीस सौ बानवे नहीं है, 1913 ईस्वी में इन्होंने अपना मॉडल दिया। जो रदरफोर्ड की कमियां थी उसी को दूर करने के लिए बोहर के द्वारा अपना परमाणु मॉडल प्रस्तुत किया गया 1913 ईस्वी में। क्या इफेक्ट थे परमाणु मॉडल के, उसको हम देखते हैं। हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन निश्चित त्रिज्या एवं ऊर्जा की वर्ताकार कक्षाओं में गति करता है, जिन्हें कक्ष या कोश कहा जाता है। मतलब इन्होंने नील्स बोहर का जो इफेक्ट था, जिस पर इन्होंने ज़्यादा चर्चा की, वो था हाइड्रोजन परमाणु को लेकर। हाइड्रोजन परमाणु के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो एक निश्चित त्रिज्या या ऊर्जा की वर्ताकार कक्षाओं में घूमते रहते हैं और उन्हीं को हम कक्ष या कोश के नाम से जानते हैं। मित्रों, ये बात इन्होंने कही। दूसरी बात इन्होंने कही कि इलेक्ट्रॉन का जो कोणीय संवेग होता है, इलेक्ट्रॉन का जो कोणीय संवेग है वो एच बटा टू पाई का गुणज होता है। ये कई बार सीधा पूछा जाता है कि किस हाइड्रोजन परतु, किस परमाणु मॉडल के तहत जो इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग है वो एच बटा टू पाई का गुणज होता है, तो वो हमें ध्यान रखना है किसके प्रतिरूप होता है, बोहर का हाइड्रोजन परमाणु के प्रतिरूप होता है। एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाने पर हाइड्रोजन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता। रदरफोर्ड की जो कमियां थी उसी को ही दूर करते हुए हमने देखा कि नील्स बोहर ने रदरफोर्ड की कमियों को दूर करने के लिए अपना प्रतिरूप दिया था। एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाने पर इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अगर लगातार इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता रहता है तो पीछे ये बात आई थी कि इलेक्ट्रॉन लगातार चक्कर लगाता है तो उसकी ऊर्जा में कमी आ जाती है, धीरे धीरे ऊर्जा में कमी आने के बाद वो नाभिक में गिर सकता है। लेकिन नील्स बोर ने बताया कि एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाने पर इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं आता है।
उच्च कक्षा से अगर निम्न कक्षा में जा रहे हैं, ये सीधा इफेक्ट पूछा जाता है कि अगर कोई परमाणु के अंदर उच्च कक्षा से इलेक्ट्रॉन निम्न कक्षा में जा रहा है तो क्या होगा, उत्सर्जन होगा, उच्च से निम्न में जा रहा है। और अगर कोई इलेक्ट्रॉन निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में जा रहा है तो अवशोषण होगा। दोनों इफेक्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। अब मित्रों कुछ छोटी छोटी टर्में हैं, उनके बारे में हम देखते हैं। अवोगाद्रो संख्या, सभी पदार्थों के एक मोल में उसके कणों की संख्या निश्चित होती है। कि सभी पदार्थ है उसका एक मोल है, एक मोल में कणों की संख्या निश्चित होती है, इसो इसी को ही हम मित्रों अवोगाद्रो संख्या के नाम से जानते हैं। इसका मान होता है छह पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस होता है, यह आपको ध्यान रखना है। ताप व दाब की समान परिस्थितियों में समान आयतन वाली गैसों के समान संख्या में अणु भी उपस्थित होते हैं। ताप और दाब, टेम्परेचर और प्रेशर की अगर समान स्थितियाँ हैं, समान परिस्थितियाँ हैं, तो मित्रों समान आयतन वाली गैसों के समान संख्या में अणु उपस्थित हो गया। आयतन समान है तो उसमें अणुओं की संख्या भी समान होगी। S T P, S T P पर आदर्श गैस का मोलर आयतन होता है 22.4 लीटर। सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि एस टी पी जो है उस पर आदर्श गैस का मोलर आयतन कितना होगा, तो आपको सीधा इफेक्ट ध्यान रखना है 22.4 लीटर होता है। उसके बाद नेक्स्ट एक टर्म है क्वांटम संख्याएँ क्या होती है, इसके बारे में हम बात करेंगे, विस्तृत चर्चा करेंगे। बहुत ही अच्छा टॉपिक है क्वांटम संख्या, इनमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, और साइंस तो ऐसा टॉपिक है कि कोई मर्जी कंपटीशन एग्जाम है उसमें साइंस तो पूछी जाती है। क्वांटम संख्या, किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन की सही स्थिति, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा व बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में क्या इफेक्ट पड़ता है, क्वांटम संख्या का मतलब क्या है। तो मित्रों क्वांटम संख्या टर्म्स जो यूज किस लिए करते हैं हम, किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन की सही स्थिति क्या है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा क्या है, और इलेक्ट्रॉन जो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र से किस प्रकार से प्रभावित होता है, इसी को चेक करने के लिए क्वांटम संख्या का यूज किया जाता है। और क्वांटम संख्या का सीधा सा संबंध आपको क्या रखना है, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन क्या है, इसके लिए हम क्वांटम संख्या का यूज करते हैं। तो नेक्स्ट देखिए मित्रों, तो मित्रों नेक्स्ट देखें, इलेक्ट्रॉन की प्रकृति ज्ञात करने के लिए क्वांटम संख्या का प्रयोग करते हैं। इलेक्ट्रॉन की सही स्थिति ज्ञात करने के लिए, प्रकृति ज्ञात करने के लिए किसका यूज करते हैं, क्वांटम संख्या का। और क्वांटम संख्याएँ मुख्य रूप से कितनी होती है, चार होती है। मुख्य क्वांटम संख्या है जिसको स्मॉल एन से डिनोट किया जाता है, दिग्वेशी क्वांटम संख्या एल से, चुंबकीय क्वांटम संख्या एम से, और चक्रण क्वांटम संख्या एस से। चक्रण क्वांटम संख्या को मित्रों स्पिन क्वांटम संख्या के नाम से भी जानते हैं। अब वन बाई वन क्वांटम संख्या की बात करेंगे, किस तरह से एग्जाम में हमसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उन सभी की मैं चर्चा करूँगा आपके साथ। मुख्य क्वांटम संख्या, इलेक्ट्रॉन के मुख्य ऊर्जा स्तर को बताती है। अभी हमने देखा था कि कोश या ऊर्जा स्तर क्या होते हैं, उनके बारे में मुख्य क्वांटम संख्या बात करती है। इसका मान एक से शुरू होता है और अनंत तक चलती है। पीछे रेलवे में ये क्वेश्चन पूछ रखा है कि मुख्य क्वांटम संख्या जो है उसका सीमा कितनी होती है, तो इसकी जो एवरेज सीमा है वो एक से लेकर अनंत तक चलती है। एक से शुरू होती है, जीरो से शुरू नहीं होती। इस बात को अच्छी तरह से ध्यान रखना है। और इस मुख्य क्वांटम संख्या के खोजकर्ता कौन थे? बोहर। अभी जो हमने नील्स बोहर की बात की थी, बोहर ने इसको खोजा था मुख्य क्वांटम संख्या को। किसी भी कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो सकती है? दो एन स्क्वायर। ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कोई भी कोश या कक्षक है उसमें अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं? दो एन की स्क्वायर हो सकती हैं। एन या टर्मिनल नंबर हमने देखा मुख्य क्वांटम संख्या है, ये एक से शुरू होता है। जैसे मान लो, जैसे मानो मित्रों एन का मान एक है, तो आप अगर इसमें रखोगे दो गुणा एक की स्क्वायर, इसको हल करोगे कितना आएगा? दो आएगा। तो पहला जो कोश होगा उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या दो होगी। इसी तरह से एन का मान अगर आप दो रख दीजिए, एन का मान क्या कर दीजिए? दो कर दीजिए, तो यहाँ दो की स्क्वायर हो जाएगी। दो की स्क्वायर कितनी होती है? चार, इसका गुणा करोगे कितना हो जाएगा? आठ। इसी तरह से आगे चलता रहेगा मित्रों। अब बात करते हैं द्वितीय मुख्य क्वांटम संख्या में इतना ही बात ध्यान रखना है, इसकी सीमा एक से अनंत तक होती है। खोजकर्ता कौन थे? बोहर थे। और ये किसके बारे में बताती है? कक्ष या कोषों में इलेक्ट्रॉन कितने होंगे। जैसे पहले कोष के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, जिसको के एल एम एन के नाम से जानते हैं, इनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या जैसे दो, आठ, अठारह, बत्तीस, इस तरह से इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। उनमें अपने को या ज़्यादा आजकल का सिस्टम थोड़ा अलग हो गया, तो आपको क्या दिया गया, मुख्य क्वांटम संख्या का नंबर दे दिया जाए। जैसे कि क्वेश्चन दिया जाए मुख्य क्वांटम संख्या का मान थ्री है, तो जो मुख्य क्वांटम संख्या के हिसाब से ये कौन सा कक्षक होगा या इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैसे होगी, इस तरह से छोटा सा क्वेश्चन बना के दिया जा सकता है। दिग्वेशी क्वांटम संख्या जो है इसके खोजकर्ता थे समरफील्ड। दिग्वेशी क्वांटम संख्या है, इसके खोजकर्ता कौन से हैं? समरफील्ड। परमाणु में उपस्थित उपकोष, उपकक्ष या उप ऊर्जा के बारे में बताते हैं। जो कोष के बारे में या कक्षक के बारे में तो मुख्य क्वांटम संख्या, जो उपकोष, कोष का सेकंड भाग उपकोष, उपकोष के बारे में, उपकक्षा के बारे में, उप ऊर्जा के बारे में कौन बताता है मित्रों? दिग्वेशी क्वांटम संख्या। इसका भी सीमा ध्यान रखनी है, ये जीरो से शुरू होती है, जीरो से एन माइनस वन तक होती है, मतलब जीरो से शुरू होती है और एन माइनस वन मुख्य क्वांटम संख्या का जो भी मान है उससे एक कम कर दीजिए, जीरो से लेकर वहां तक इसका मान ज्ञात किया जा सकता है। नेक्स्ट आ जाते हैं मित्रों हम अब देखिए मित्रों, दिग्वेशी क्वांटम संख्या किस तरह से फाइंड करते हैं उसके लिए हम बात कर रहे हैं। यहाँ ये आपके पास एक टेबल दिखाई दे रही होगी, एल का मान, उपकोष, आकृति और इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैसी होती है। कई बार सीधा पूछा जाता है कि अगर आपके पास डी उपकोष है तो उसकी आकृति क्या बनेगी। कई बार पूछ लिया जाता है पी उपकोष है तो आकृतियों को भी ध्यान रखना है और उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी ध्यान रखना है। तो सबसे पहले देखिए मित्रों, अगर हमें दिग्वेशी क्वांटम संख्या फाइंड करनी हो, ज्ञात करनी हो, उसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो हमारे पास एक सिंपल सा शॉर्ट ट्रिक होती है, दो, दो एल प्लस वन के अंदर मान रखिए। जैसे मैंने कहा दिग्वेशी क्वांटम संख्या जीरो से शुरू होती है, एल का मान जीरो रखिए। यहाँ जब मित्रों आप मान रखोगे दो गुणा जीरो प्लस वन, तो दो का जीरो से गुणा की ये तो टर्म जीरो होगी, दो का दो से गुणा किया दो, तो पहली क्वांटम संख्या में अगर एल का मान जीरो रखते हैं तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी आएगी मित्रों, दो आएगी। अब देखिए एल का मान जीरो है तो उपकोष कौन सा बनेगा, एस बनेगा। एस की आकृति कैसी होती है, गोलाकार। एस में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो मित्रों। एल का मान एक है, उपकोष कौन सा बनेगा, पी। कैसी आकृति होगी, डंबलाकार। इलेक्ट्रॉन कितने उसमें, छह मित्रों। नेक्स्ट है दो, अगर एल का मान दो रख दीजिए, उपकोष क्या बनेगा, डी, और आकृति कैसी हो जाएगी, द्विडंबलाकार। और इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दस। एस का मान, एल का मान तीन रख दीजिए, उपकोष क्या बनेगा, एफ, आकृति कैसी हो जाएगी, जटिल। इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, चौदह। तो ये हमारे पास दिग्वेशी क्वांटम संख्या थी। क्वांटम संख्या की हम बात कर रहे थे, मुख्य क्वांटम संख्या, दिग्वेशी क्वांटम संख्या का जिक्र किया है, आगे वाली क्वांटम संख्या का जिक्र हम कल करेंगे। अगर ये वीडियो आपको बढ़िया लगा हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और उन लोगों के पास ज़रूर पहुंचाएं जिनको साइंस की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि कोरोना वायरस का टाइम है, इसके अंदर सब कोचिंग सेंटर बंद है, तो उन बच्चों के पास ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं, ये आपका दायित्व है। Thanks, धन्यवाद।